Welcome students. आज आज हम पढ़ने जा रहे हैं इक्वेशंस रिड्यूसिबल टू होमोजीनियस फॉर्म। ठीक है, मतलब लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशंस का सॉल्यूशन। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे equations reducible to homogeneous form, मतलब वो इक्वेशंस, उन इक्वेशंस का सॉल्यूशन जो कि होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में रिड्यूस हो जाती है, उनमें हम उन्हें बदल सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपने होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप पहले जाके होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने का वीडियो देखें, उसके बाद ही इस वीडियो पे आएँ, क्योंकि अब हम जो भी इक्वेशन गिवन होगी जो कि होमोजीनियस इक्वेशन में रिड्यूस हो सकती होगी तो उसे पहले होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में रिड्यूस करेंगे, और जब वो इक्वेशन होमोजीनियस इक्वेशन में रिड्यूस हो जाएगी उसके बाद हम उसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो सॉल्व करने का तरीका जो होगा वो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन की तरह होगा। तो प्लीज़ आप पहले वो वीडियो देखिएगा तब यहाँ पे आइएगा। ठीक है, अब देखिए, जब समीकरण समीकरण निम्न रूप की हो, ठीक है, तो किस रूप की हो, तो जब समीकरण dy by d x equal to a x plus b y plus c upon a dash x plus b dash y plus c dash इस रूप की हो। ठीक है, इसी रूप के साथ एक कंडीशन होती है कि a a dash is not equal to b b dash. ये कंडीशन लगाई जाती है ताकि अभी हम जब इसको रिड्यूस करेंगे होमोजीनियस में तो उस रिड्यूस करने में जो इक्वेशंस बनेगी उनके अस्तित्व के लिए, या फिर कह सकते हैं कि हमें जो वैल्यू फाइंड आउट करनी है उन वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए इस कंडीशन की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो अगर आपकी इक्वेशन इस रूप की हो, यहाँ पर A B C A dash B dash C dash कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है, इसके ऊपर कोई कंडीशन नहीं है। तो अब अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये इक्वेशन कौन से ऑर्डर की है, तो आप देखिए इस टर्म का ऑर्डर वन है, इस टर्म का ऑर्डर वन है, इस टर्म का ऑर्डर ज़ीरो है, इस टर्म का वन है, इस टर्म का वन है और इस टर्म का ज़ीरो है। मतलब मेरे पास ज़ीरो ऑर्डर की दो टर्म्स हैं, सी और सी डैश। तो अगर मेरे पास ये सी और सी डैश नहीं होता, अगर ये दोनों टर्म्स यहाँ से गायब हो जाती, रिमूव हो जाती, तो मेरी इक्वेशन जो थी वो होमोजीनियस हो जाती फर्स्ट ऑर्डर की, क्योंकि बाकी सब टर्म्स फर्स्ट ऑर्डर की हैं। ठीक है, तो अब हम ट्राई करते हैं कुछ ऐसा सब्सटीट्यूशन करेंगे ताकि ये सी और सी डैश जो हैं ये गायब हो जाएं। ठीक है, तो इसके लिए मैं सब्सटीट्यूशन देता हूँ कि x को हम रिप्लेस कर देंगे कैपिटल X प्लस h से और y को रिप्लेस करेंगे कैपिटल Y प्लस k से। मतलब हम ये दो सब्सटीट्यूशन करना चाहते हैं। अगर x equals to capital X plus h है, h एक कांस्टेंट है जो हमें फाइंड आउट करना है, h and k are constant, अचर है। ठीक है, h और k अचर है। ठीक है, तो अगर ये दोनों मैंने x की जगह रखा तो dx बराबर क्या हो जाएगा, d capital X, h constant है तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है, ज़ीरो। इसी तरह से dy equals to dy plus zero. ठीक है, तो ये तो आ गया dx और ये आ गया dy, मतलब ये दोनों वैल्यूज यहाँ के लिए तो हमारे पास आ गई। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि ये जो dx और dy है तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते हैं, x और y की वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट करते हैं। ठीक है, तो ऐसा करने पे हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, dy by dx equals to a, x की जगह हम रखेंगे x plus h plus b y plus h sorry k plus c upon a dash x plus h plus b dash y plus k plus c dash. ठीक है, ये इक्वेशन बन गई। अब ये जो इक्वेशन हमारे पास बन गई है डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है, तो अब अगर मैं इसमें से वेरिएबल अलग करूं तो ये हो जाएगी a x plus b y plus a h plus b k plus c upon a dash x plus b dash y plus a dash h plus B dash K plus C dash, ये इक्वेशन बन गई सब्सटीट्यूशन के बाद, ठीक है। अब आप ये कहेंगे कि सब्सटीट्यूशन से पहले तो एक सी था, आपने दो वैल्यू और ला दी, ठीक है, यही हुआ ना कि पहले तो यहाँ सी था, अब हमने दो वैल्यू और ला दी, ठीक है। अब मैं आपसे कहूँगा कि अभी तक एच और के जो कि कांस्टेंट थे वो हमें ज्ञात तो नहीं है, तो अब हम एच और के की वैल्यू कुछ इस तरह से ज्ञात करेंगे, ठीक है, किस तरह से, कुछ इस तरह से इसकी वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे ताकि ये पूरी वैल्यू ज़ीरो हो जाए, ठीक है। इसी तरह से ये जो वैल्यू है ये भी ज़ीरो हो जाए, ठीक है। इससे क्या हुआ अब हमारे पास कि अब हमारे पास h और k के लिए एक इक्वेशन है ये, जिससे हमें ऐसी वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि ये ज़ीरो हो जाए, और ये भी एक इक्वेशन है। तो अब हमारे पास दो समीकरण आ गए जिसमें दो वैल्यू अज्ञात हैं, कौन सी, h और k। तो दो समीकरण और दो वैल्यू अज्ञात, तो हम इन दोनों अज्ञात वैल्यू को ज्ञात कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, A H plus B K plus C equal to zero और A dash H plus B dash K plus C dash equals to zero. इन दोनों समीकरणों को हल करना है। इन दोनों को हल करने से हमें एच और के का मान ज्ञात होगा, ठीक है। एच और के का मान ज्ञात होने पर हमें क्या होगा कि एच और के का मान ज्ञात हो गया, तो जब हम एच और के का ज्ञात मान यहाँ पे रखेंगे, ठीक है, तो ये समीकरण कैसी हो जाएगी, ये समीकरण हो जाएगी d y by d x equals to A x plus B y upon A dash x plus B dash y, ठीक है। यहाँ पे और कोई कांस्टेंट नहीं आएगा क्योंकि हमने सब्सटीट्यूशन ही ऐसा किया था कि ये कांस्टेंट टर्म ज़ीरो हो जाए, तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। और अब जैसा कि आप देख सकते हैं ये इक्वेशन, इसमें x की घात वन, वाई वन, ये वन, ये वन, तो हर एक टर्म की घात वन हो जाती है, ठीक है। तो अब हम इसे होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के तरीके से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो ये तरीका होगा हमारा हमेशा इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने का, ठीक है। तो चलिए अब शुरू करते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना। ये एक खास सब्सटीट्यूशन है, इसके अलावा भी आप सब्सटीट्यूशन यूज़ कर सकते हैं। अगर इसके अलावा भी किसी तरह से आप इक्वेशन को होमोजीनियस इक्वेशन में परिवर्तित कर सके तो हम उसका सॉल्यूशन ज्ञात कर सकते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए जैसे कि अब हम इक्वेशन लेते हैं d y by d x equal to x plus two y minus three upon two x plus y minus three, ठीक है। ये एक समीकरण है, इस समीकरण को हमें हल करना है, ठीक है। तो समीकरण को हल करने के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि इसमें ये दो टर्म्स ऐसी हैं जो अगर नहीं होती तो हमारी इक्वेशन होमोजीनियस हो जाती और इसका सॉल्यूशन हमें ज्ञात हो जाता। तो हम करते हैं कि माना कि X बराबर x plus h तथा y बराबर y plus k, तो दिया गया समीकरण निम्न प्रकार होगा। ठीक है, तो ये समीकरण क्या हो जाएगा, अब जैसे कि हमने ऊपर भी ज्ञात किया था, x अगर x हो, x plus h, y y plus h, तो dx equals to d capital X, dy equals to dy। तो dx बराबर d capital X और dy बराबर d capital Y। ठीक है, और ये सारी वैल्यूज जब हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये हो जाएगा dy by dx equals to x plus h plus two y plus k minus three upon two x plus h plus y sorry y plus k minus three. ठीक है, बराबर x plus two y plus h plus two k minus three upon two x plus y plus two h plus k minus three. ठीक है, तो ये समीकरण हमारे पास आ गई। ठीक है, अब ये समीकरण आने के बाद हम क्या करेंगे कि इस समीकरण में जो ये कांस्टेंट वाला पार्ट आया, ये वाला पार्ट, इस भाग को हमें जीरो के इक्वल करना है, शून्य के बराबर करना है। तो ये भाग जब शून्य के बराबर हो जाएगा तो हमारे पास h और k की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो हम वो दोनों भाग लिख लेते हैं, h plus two k minus three equal to zero, two h plus k minus three equals to zero. जब हम इन दोनों इक्वेशंस को हल करेंगे तो इन दोनों इक्वेशन से h का मान आ जाएगा एक और k का मान भी आ जाएगा एक। ये आपको सॉल्व करनी है अपने हाथ से ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें। आ, मैं इसको डायरेक्ट रिजल्ट लिख रहा हूँ। ठीक है, तो हमारे पास h और k की वैल्यू आ गई। तो h और k का मान जब हम आ, समीकरण में रखेंगे तो वो dy by D x बराबर x plus two y upon two x plus y इसमें परिवर्तित हो जाएगी। ठीक है, अब ये x और y में एक होमोजीनियस इक्वेशन है, तो होमोजीनियस के लिए हम x को कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा x y by x, इसमें x नहीं आता। इसी तरह से ये two plus y by x हो जाएगा। मैंने ऊपर से भी x को कॉमन ले लिया और नीचे से भी x को कॉमन ले लिया, ठीक है। तो ये जो दोनों x हैं ऊपर और नीचे वाला, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और हमारी इक्वेशन किस तरह की हो जाएगी, one plus two y by x upon two plus y by x. ये हमारी इक्वेशन प्राप्त हो गई हमें, ठीक है। तो ये इक्वेशन आने के बाद अब हमें होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन जिस तरह से सॉल्व करते थे उसी प्रोसेस को आगे बढ़ाना है। तो अब हम मानते हैं कि y बराबर vx, तो dy by dx equals to v plus x dv by dx, ठीक है। अब ये मान हम अपने दिए गए समीकरण में रखेंगे तो ये दिया गया समीकरण हो जाएगा v plus x dv by dx equals to one plus two v upon two plus v, ठीक है। तो अब हम इस तरफ ले लेते हैं x dv by dx equals to one plus two v two plus v minus v, ठीक है। एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेने के बाद ये जो इक्वेशन है ये हो जाएगी one minus v square upon two plus v, ठीक है। तो इसमें अब इक्वेशन में इस तरफ x के वेरिएबल हैं, इस तरफ v के वेरिएबल हैं, हम इनको सेपरेट कर सकते हैं। तो हम इसे लिख देंगे क्या, dv और dv के इंटू में two plus v upon one minus v square equals to d x upon x, ठीक है। ये आ गया। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, वन माइनस वी स्क्वायर है तो ये a plus b a minus b के फॉर्मूले से इसे ओपन करेंगे तो two plus v upon one plus v and one minus v d v equals to d x upon x, ठीक है। ये आ गया। इसके बाद हम इसको सेपरेट करेंगे फ्रैक्शनल ऑफ वेरिएबल मेथड से, इन दोनों को अलग अलग करेंगे और इन दोनों को अलग अलग करने पे हम क्या मिलेंगे, हमको मिलता है one by two one upon one plus v plus three by two one upon one minus v. ये दोनों हमने फ्रैक्शनल ऑफ वेरिएबल से अलग अलग कर दिए, फ्रैक्शनल कर दिया इसका, ठीक है। ये आ गया। अब इस टर्म को दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, तो जब हम दोनों पक्षों का समाकलन करते हैं तो उसके बाद हमारे पास आ जाता है एक बटा दो log of one plus v plus तीन बटा दो log of one minus v equal to log of x plus log of c। मैंने यहाँ पे c को भी log में लिया है क्योंकि मेरी बाकी के सारे वेरिएबल्स log में आ रहे थे, तो जब मेरे सारे वेरिएबल्स log में थे तो मैंने c को भी log में लिया। ठीक है, तो यह आ गया। अब हम सब सारे log जो हैं वो कैंसिल आउट करेंगे, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। ठीक है, और जब हम इसके लॉग्स को रिमूव कर देंगे, अच्छा एक और बात, हाँ ये माइनस का साइन आएगा क्योंकि ये माइनस we है तो इसके इंटीग्रेशन के बाद यहाँ माइनस आ जाएगा। ठीक है, तो ये सारे लॉग कैंसिल करने के बाद हमारी इक्वेशन कुछ इस तरह से आ जाएगी, x square c square equals to one plus v upon one minus v whole cube. ठीक है, अब कैपिटल एक्स का वैल्यू रखना है और वी का वैल्यू रखना है, तो कैपिटल एक्स का वैल्यू और वी का वैल्यू या रखते समय याद रखिएगा, वी का वैल्यू हमने क्या लिया था, v equals to y by x, मगर capital Y by capital X, ठीक है, स्मॉल वाई पे नहीं कंफ्यूज करना है। ठीक है, तो हम v का वैल्यू और y का वैल्यू जब रखेंगे तो ये इक्वेशन जो है वो चेंज होके आ जाएगी x minus y whole cube into c cube sorry c square equals to x plus y minus two. ये हमारे पास फाइनल इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है, तो हमने सबसे पहले x capital X plus h रखा और उसको इक्वेशन में जो टर्म्स कांस्टेंट्स की थी उन्हें ज़ीरो के इक्वेट किया, दोनों को वैल्यू फाइंड आउट की, एच और के की वैल्यू रखी, इक्वेशन होमोजीनियस हो गई। होमोजीनियस का तरीका लगाया, होमोजीनियस का तरीका लगा के इस इक्वेशन को रिड्यूस करते गए, यहाँ तक ले आए। जब x के वेरिएबल एक तरफ, y के वेरिएबल एक तरफ, सॉरी v के वेरिएबल एक तरफ आ गए, फिर हमने दोनों पक्षों का अवकलन किया। दोनों पक्षों का अवकलन करने के बाद जब हमने लास्टली दोनों पक्षों का अवकलन सॉरी समाकलन कर लिया, उसके बाद हमने x और v की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी। V में जो y आया था कैपिटल Y, उसकी वैल्यू भी सब्सटीट्यूट कर दी और इसके द्वारा हमें ये हल प्राप्त हो गया। ठीक है, अब मैं आपसे आशा करता हूं कि आप अपनी बुक में दिए हुए एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कर लेंगे, और अगर आपको उसमें कोई समस्या हो तो प्लीज़ आस्क मी।